Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir Unlimited Study Zone. So guys, as shown on the screen, बच्चों आज हमारा टॉपिक है work done in isothermal process. हमारी जो टॉपिक चल रही है वो THERMODYNAMICS चल रही है, ओके? और इसमें हम आइसोथर्मल प्रोसेस में वर्क डन निकालने वाले हैं। दो हमारे सामने वर्क डन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक है आइसोथर्मल में और एक है एडियाबैटिक में। और आइसोकोरिक और आइसोबैरिक प्रोसेस के वर्क डन बहुत ही ईजी हैं, मतलब दो दो लाइन के हैं, ये थोड़े से हमारे काम के लगेंगे, तो इनको हम देखते हैं। तो देखिए क्या हम पढ़ने वाले हैं, isothermal process. You know isothermal process मतलब आपको एक ऐसा थर्मोडायनेमिक प्रोसेस करना है जिसमें कि टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। This means delta T equals to zero, इसमें टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। तो आपको करना है consider a fix mass of gas which is pressurised from, uh, from above by a piston. ये दीजिए, सबसे पहले आप एक चैम्बर ले लीजिए और इसमें आप यहाँ पर जो है ये आपका पिस्टन है, सिलेंडर पिस्टन असेंबली कहते हैं इसको, और इसके अंदर आपके पास में थर्मोडायनेमिक मिक्सचर है। ओके, तो ये आपके पास में थर्मोडायनेमिक मिक्सचर रखा हुआ है। ओके गाइस, सो ये देखिए हमारे पास यहाँ पे हम इसको रीड करेंगे theory. Consider a fix mass of gas. देखिए गैस का मास फिक्स है, मतलब अमाउंट ऑफ गैस एकदम फिक्स है। Fix mass of gas which is pressurized from above by a piston. The gas exert a pressure P and occupies a volume V. Now the work done against the pressure for a small change in volume dV is. देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, प्रेशराइज फ्रॉम द अबव, आप आइसोथर्मल प्रोसेस में गैस को प्रेशराइज कर रहे हो, ओके, फ्रॉम द अबव। ये गैस है, इस गैस की कोई अमाउंट यहाँ पर रखी हुई है। गैस का जो वॉल्यूम है नॉर्मली वो क्या है, V है, और गैस का जो प्रेशर है, रियल टाइम प्रेशर क्या है उसका, P है। ओके, अब आप इसको प्रेशराइज करके आप इसका वॉल्यूम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, मतलब इस पिस्टन की ओरिजिनल प्रेशर को आप पिस्टन को मूव करके यहाँ तक ले आते हैं। ओके, यहाँ तक आपने पिस्टन को मूव करके ले आए हैं, आपने वर्क किया है, ठीक है, आपने वर्क किया है, थर्मोडायनेमिक सिस्टम पर वर्क हुआ है। किस पर वर्क हुआ है? थर्मोडायनेमिक सिस्टम पर, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका जो इसमें लिखा हुआ है consider fix mass of gas which is pressurised from above, gas को प्रेशराइज किया जा रहा है, which is pressurised from the above by a piston. तो पिस्टन इसको प्रेशराइज कर रहा है और ये इसको यहाँ पर इतने वॉल्यूम तक, मतलब इसका वॉल्यूम पहले कुछ था, पहले इसका वॉल्यूम V था, अब इसका वॉल्यूम कम हो चुका है, है ना, तो नया वॉल्यूम कितना हो चुका है, V minus delta V। What is the new volume? V minus delta V, because पहले ज़्यादा था, अब क्या हो गया है, कम हो गया है। तो यहाँ से यहाँ तक जो वॉल्यूम का चेंज आया है वो कितना आया है, डेल्टा V। ओके, तो यहाँ से यहाँ तक का जो वॉल्यूम का चेंज आया है वो आया है delta V. So I can say कि now the work done against the pressure, the work done against the pressure for a small change in volume dV, ठीक है, work done against the pressure for a small change of volume dV। जो गैस काम करेगी, work done against the pressure, pressure जो लग रहा है, प्रेशर के अगेंस्ट में गैस कितना काम करेगी, प्रेशर के अगेंस्ट में गैस कितना काम करेगी, तो you know delta W, delta W is equal to pressure constant है into delta V, pressure constant है P into delta V। Okay, अब देख लीजिए यदि इनिशियल वॉल्यूम जो था V1 था और फाइनल वॉल्यूम कितना हो गया है V2, इनिशियल वॉल्यूम कितना है V1 है और फाइनल वॉल्यूम कितना हो गया है V2। सो you know हम लोग डेल W कैसे निकालते हैं, W work done is equals to integration of delta W। So work done is equals to integration of P delta V, P delta V। Clear है Aarush?
Yes.
P delta V. So W is equal to, you can write P dV, P dV और and it is limiting from V1 to V2। बच्चों ये एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव है, मतलब एक बहुत बड़ा स्टेज है आपके इस डेरिवेशन का। ओके, आपके इस डेरिवेशन का एक बहुत बड़ा स्टेज है। अब मान लेते हैं आपके पास में यहाँ पर हम आइडियल गैस इक्वेशन लिखते हैं गैस के लिए, क्योंकि थर्मोडायनेमिक प्रोसेस जितनी भी होती है हम गैस के लिए करते हैं। किसके लिए करते हैं? गैस के लिए। सो, हम मान लेते हैं यदि हमारे पास एन मोल गैस है, so we have the ideal gas equation. तो okay, we have the gas equation P V equals to N R T, P V equals to N R T. For consider N equals to 1 mole के लिए मैं सॉल्व कर रहा हूँ, हालाँकि आप एन ले सकते हो चाहे जितना ज़्यादा ले लो, है ना। तो आप एन इक्वल्स टू 1 मोल के लिए यहाँ पे इक्वेशन बनेगी how much, P V equals to R T, P V equals to R T. अब देखिए जी, ऐसा तो है नहीं कि आपका प्रेशर दूध का धुला हुआ है, दूध का धुला मतलब प्रेशर कांस्टेंट यहाँ पे नहीं कह सकते हो। क्यों? क्योंकि भाई यहाँ पे जैसे जैसे आप अं-, अंदर आते जाएँगे, ओके, जैसे प्रेशर कांस्टेंट कब रहेगा, जब आपका पिस्टन यहीं पर रहे। आपका प्रेशर बढ़ रहा है ना, प्रेशर क्या हो रहा है आपका बढ़ रहा है, तो प्रेशर आपका बढ़ रहा है in the terms of volume, in the terms of volume. तो प्रेशर को आपको वॉल्यूम के टर्म्स में लिखना पड़ेगा, तो मैं यहाँ प्रेशर को वॉल्यूम के टर्म्स में लिख रहा हूँ। सो यहाँ से P is equals to कितना हो जाएगा, R T by V, R T by V, क्योंकि प्रेशर चेंज हो रहा है। अगर कांस्टेंट प्रेशर होता, बट भाई कांस्टेंट प्रेशर तो हो ही नहीं सकता है, क्योंकि कांस्टेंट प्रेशर की प्रोसेस कौन सी होती है, आइसोबैरिक प्रोसेस। कौन सी होती है, आइसोबैरिक। बट यहाँ तो कांस्टेंट टेम्परेचर है ना, प्रेशर तो कांस्टेंट थोड़ा ना है, है ना। हमने भले लिखा था कि P को कांस्टेंट मान करके, बट अब वो समय आ गया है कि जिस समय हमको P को हटाना है, तो P को हमने हटा दिया R T V। अब यहाँ पे R भी कांस्टेंट है, टेम्परेचर भी कांस्टेंट है और वॉल्यूम बदल रहा है, V variable है, मतलब पूरी पिक्चर में एक ही हीरो आ जाएगा, वो रहेगा V। सो मैं लिखता हूँ W is equal to integration V one से लेके कितना, V two. W is equal to integration V one से लेकर we to, P की जगह पुट करूँगा मैं कितना, आर टी अपॉन वी, और यहाँ पे भाई साहब डी वी था ना, याद होगा आपको, आर टी बाई वी और डी वी। क्लियर हो गया। सो यहाँ से आर और टी तो कांस्टेंट है भाई, आर और टी क्या है, कांस्टेंट है, इनको बाहर ले लीजिए, तो W is equals to R T और इंटीग्रेशन we one से लेकर के we to और one upon V D V. आपको याद आती है कैलकुलस मैंने पढ़ाई थी आपको, आपने देखा था डी बाई डी एक्स अगर लॉग एक्स का डेरिवेशन करता था बेस ई पर, जो कि बेस ई लिखा नहीं जाता, होता है वन अपॉन एक्स, याद है कुछ? D by D V log x का डेरिवेशन कितना होता है वन अपॉन एक्स, और वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन, वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन वापस ये आ जाएगा। ये मतलब यदि आप वन अपॉन एक्स का integration with respect to x करेंगे तो ये आ जाएगा कितना, लॉग बेस ई पर एक्स, जिसको आप लोग लॉग एक्स भी लिखते हैं, ई को कोई लिखता नहीं है। सिमिलरली अगर आप one upon v with respect to volume करेंगे भाई, तो क्या लॉग we नहीं आएगा, क्योंकि वो भी तो वेरिएबल ही है। तो हमारे पास कितना आ जाएगा, W is equals to R T, है ना, और यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन we का इंटीग्रेशन how much बच्चों, लॉग we. क्या लिखूंगा, लॉग we, और बेस ई है इसका, क्या है बेस ई। मैंने आपको बताया था स्टार्ट में जब मैथमेटिकल टूल पढ़ाया था कि लॉग बेस ई को आप लोग एल एन भी लिखते हैं। क्या लिखते हैं, L N. This is called natural log, natural log. तो यदि लॉग बेस ई पर एक्स है, so this is called L N x, this is called L N x, so it may be called guys L N V, L N V. Okay, so हमारे पास फाइनली आंसर आ चुका है बच्चों, W is equals to R T log E base पर वी या लॉग we, और लिमिट तो रखी नहीं भैया मैंने, we one नीचे है और we to ऊपर है, तो आपको लिमिट पुट करना पड़ेगा यहाँ पे, log V two upper limit minus lower limit. Clear है बच्चों, log V two minus log V one. अब एक लॉग की प्रॉपर्टी होती है, log A minus log B equals to होता है बच्चों log of A by B, yes और no, log A by B. So W is equals to RT log, let's apply the property guys, V2 upon V1. So still यहाँ पर बेस कितना है बेटा, E. कितना बेस है, E. अब बच्चों E base से अच्छी कैलकुलेशन होती है, सिंपल होती है 10 बेस की। कितने बेस की, 10 बेस की। तो बच्चों 10 बेस में कन्वर्ट करना हो अगर आपको लॉग को, तो एक बहुत ही सिंपल टेक्निक है, आपको 2.303 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। किसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो एक तो ई बेस का फॉर्मूला ये है, ये भी बिल्कुल सही है, इससे कैलकुलेशन बिल्कुल सही आएंगी। और ये एक और फॉर्मूला लिख लीजिए, ई बेस को 10 बेस में लिख दीजिए। सो लॉग यहाँ पे 10 हो गया, यहाँ पे हो गया V two upon V one, V two upon V one, okay. और यहाँ पे आ जाएगा 2.303 R T, two point three zero three R T. Clear हो गया।
Any problem? So 2.303 R T ये आपके पास में आ चुका है आइसोथर्मल प्रोसेस का वर्क डन, आइसोथर्मल प्रोसेस का वर्क डन। क्लियर है बच्चों? Any problem? So this is the work done in isothermal process. अब आप याद कीजिए, मैंने आपको जब पढ़ाया था कि आइसोथर्मल प्रोसेस में जो फंक्शन लॉ लगता है वो होता है बॉयल्स लॉ। क्या लगता है, याद है कुछ आप लोग को? बॉयल्स लॉ जो होता है वो आइसोथर्मल प्रोसेस में लगता है whenever T is constant, whenever T is constant. तो मैंने बताया था whenever T is constant P is inversely proportional to V, P is inversely proportional to volume. याद आ गया? P is equal to 1 upon V. So you can say P1 upon P2 is equal to V2 upon V1. Yes or no? तो मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं इस क्वेश्चन को प्रेशर के टर्म्स में ला रहा हूं। तो यहाँ V2 upon V1 की जब मैं क्या रिप्लेस कर दूंगा, P1 upon P2। तो यही फॉर्मूला बन जाएगा, this is equals to 2.303 RT log 10 base पर क्या होगा बोलिए, P1 upon P2। Clear हो गया? तो दो फॉर्मूले आपके पास में हैं, in the base of, uh, in the power of, uh, volume, in the terms of volume and in the terms of pressure. बोलिए क्लियर है एकदम? एनी प्रॉब्लम? ठीक है ना? तो ये आपका बन गया है complete. Okay, work done in isothermal process done. Okay, moving to the next derivation guys, make down the heading work done in adiabatic process. Okay, work done by a thermodynamic system by in a adiabatic process. Okay, it is simply called work done in adiabatic process. मैंने बताया था आपको बच्चों की work done in adiabatic process. सबसे पहले एडियाबैटिक प्रोसेस की पहचान क्या है? एडियाबैटिक प्रोसेस की पहचान है इसमें हीट एक्सचेंज नहीं होती, means delta Q equal to zero. अब delta Q equal to zero, so by the first law of thermodynamics delta Q equal to delta U plus delta W. तो डेल्टा क्यू जीरो कर दो, सो डेल्टा यू और plus delta W equals to zero. तो दो चीज होंगे, अगर ये प्लस होगा तो ये क्या होगा, माइनस, और अगर ये माइनस होगा तो ये क्या होगा, एक दूसरे के अपोजिट होंगे। ओके, मोर क्लियरली आप इसको ये भी लिख सकते हो कि delta W is equals to negative of delta U, और you can say delta U is equals to negative of delta W. इसको मैंने बताया था कि अगर वर्क बढ़ेगा तो इंटरनल एनर्जी कमेगी, और अगर इंटरनल एनर्जी इंक्रीज होगी तो वर्क क्या होगा, डिक्रीज होगा। समझ गए ना? एक प्लस होगा तो एक माइनस होगा। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग, अ, एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए वर्क डन निकालने से। तो मान लीजिए वही से एक बार फिर से कि आपके पास एक गैस चैम्बर है, ओके, और एक गैस चैम्बर में वही सिलेंडर पिस्टन असेंबली जिसमें कि एक कन्फाइंड अमाउंट ऑफ गैस है। देखिए बच्चों, तो यहाँ पर आपके पास हम मान के चलते हैं एक मोल गैस। कितनी मोल गैस है? एक मोल गैस है। तो आपके पास यहाँ पर एक मोल गैस है, तो एक मोल गैस के लिए इक्वेशन फिर से P V equals to N R T से N equals to one put कर दीजिए, तो कितना आ गया, P V equal to R T. ये आपके काम में आने वाला है, इसको नंबर वन देके संभाल के रख लीजिए, ठीक है।
चलिए थ्योरी स्टार्ट करते हैं। Let one mole of an ideal gas, let one mole of an ideal gas undergoes an adiabatic change, its volume is V1 and final volume is V2। ठीक है बच्चों, इसका इनिशियल वॉल्यूम V1 है और final volume doesn't matter, expansion हो गया है या कॉन्ट्रैक्शन हो गया है, बढ़ गया है, घट गया है, बस याद ये रखिए कि इसका इनिशियल वॉल्यूम कितना है V1, और मान लेता हूँ सेकेंड केस में यहीं पर आ गया है तो फाइनल वॉल्यूम कितना हो गया V2। Clear है, इनिशियल वॉल्यूम V1 है और फाइनल वॉल्यूम V2 है। अब एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए जो फंक्शनल लॉ लगता है, जैसे एक में बायल्स लॉ होता है, है ना, तो इसमें जो एडियाबैटिक प्रोसेस का जो लॉ होता है वो याद करेंगे इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पी वी की power gamma equal to constant, ये होता है भाई सब लॉ इसका, पी वी की power gamma equals to constant, ठीक है ना। ये गामा क्या होता है मैंने बताया था, what is gamma, gamma is the ratio of the specific heat C P upon C V, yes और no, specific heat at constant pressure to specific heat constant volume, ये गामा होता है। अब एक बात मैं आपको और बता दूं मजे की बच्चों जी, अगर आप गामा की वैल्यू वन पुट कर दो, गामा की वैल्यू क्या पुट कर दो, वन, तो देखो भैया ये क्या बन जाएगा, P V equal to constant, क्या बन जाएगा, और P V equal to constant किस में था, आइसोथर्मल में था, किस में था, हाँ, तो याद रखिएगा कि यहाँ पे गामा की वैल्यू वन से ज़्यादा होगी, वन से क्या होगी ज़्यादा, गामा की वैल्यू वन नहीं होगी, गामा की वैल्यू वन नहीं होगी, यहाँ पे वन से अलग होगी।
Isothermal.
ओके, मतलब gamma is not equals to one, मैं यहाँ पे डिस्क्लेमर दे देता हूँ कि gamma is not equals to one, because अगर गामा वैसे भी हम लोग पढ़ रहे हैं एडियाबैटिक प्रोसेस तो वन तो हो नहीं सकता, कुछ और हो जाएगा। डन। तो चलिए इसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा। अगर पी वी की power gamma equals to constant है, means P one V one की power gamma equals to P two V two की पावर गामा। क्लियर है? पी वन we one की power gamma equal to P two की P two power gamma is equals to always constant, it is K. क्या रहेगा, के। मतलब मैंने क्या समझा आपको, पी वी की power gamma is equals to K. Clear है बच्चों? पी वी की power gamma equals to K, तो पी इक्वल्स टू, इधर देखो भाई साहब कहाँ देख रहे हो, P equals to K upon V की पावर गामा, के अपॉन we की पावर गामा होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
P is equals to, भैया ये के के नीचे चला गया तो P equals to K upon V की पावर गामा, ठीक है ना। अब हमको निकालना है वर्क डन। क्या निकालना है? Work done. सो हम लोग जानते हैं work done is equals to, yes we know delta W is equals to P into delta V, delta W is equals to P into delta V, and work done is equal to integration of P D V. बोलो हाँ, वी वन से लेके we to, बिल्कुल सही है। So work done is equal to बेटा we one से लेके we to, P की वैल्यू पुट कर रहा हूँ, पी की वैल्यू क्या है बेटा, बराबर के वी की पावर गामा, वी की पावर गामा, और यहाँ पर कितना आ गया डी वी, है ना बच्चों, के वी की पावर गामा डी वी। तो मैं इसको लिख सकता हूँ डब्ल्यू is equals to, इसको डब्ल्यू के इक्वल में ही चलने दो बच्चों, मैं सॉल्व कर देता हूँ, ये सब इक्वल में है डब्ल्यू के हैं।
के बाहर आ जाएगा बच्चों, यहाँ पर बनेगा बोलो v की पावर माइनस गामा, v की पावर, और यहाँ पर dv है और वॉल्यूम v1 से लेके कितना v2।
माइनस
बच्चों मैंने एक फॉर्मूला आपको पढ़ाया था, x की power n dx equals to x की power n plus one divided by n plus one, clear है? सो कितना हो जाएगा k, यहाँ पे हो जाएगा इंटीग्रेशन में v की पावर, v की power minus gamma plus one, n plus one, और नीचे भी माइनस गामा प्लस वन, यहाँ we one से लेके कितना we to, we one से लेके हो गया we to, क्लियर है ना, माइनस गामा प्लस वन, और यहाँ पे हो चुका है we one से लेकर के we to, ठीक है, okay.
और डीवी sir DV
बेटा डीवी तो इंटीग्रेट हो गया ना, डीवी तो हट जाएगा ना, इंटीग्रेशन हो गया, अब डीवी किस काम का है, ठीक है बच्चों, क्लियर है, ओके। अब देखिए हम क्या करते हैं, यहाँ से, यहाँ से मैं यदि मैं माइनस साइन कॉमन ले लूँ तो ये है बोलिए माइनस का के, माइनस का के, क्लियर है, माइनस का के, ओके, v की पावर v to the power, इसको मैं लिख सकता हूँ वन माइनस गामा, बोलिए ऐसा नो, v की power one minus gamma, clear, और नीचे कितना आएगा gamma minus one, gamma minus one, देखिए v की पावर वन माइनस गामा और नीचे कितना हो गया गामा माइनस वन, क्लियर ना, और यहाँ लिमिट कितनी we one से लेके we to, बड़े आराम से करिएगा, ये चीज़ थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट करेगी। तो आपने माइनस कॉमन ले लिया नीचे का, तो माइनस कॉमन लोगे तो गामा माइनस से पॉजिटिव हो जाएगा, तो गामा पॉजिटिव हो गया, और प्लस वन किसमें हो जाएगा माइनस में। चलिए अब लिमिट पुट करता हूँ, तो ये है माइनस का के अपॉन में कितना है बोलिए gamma minus one, gamma minus one, अंदर कौन बच गया है v की पावर वन माइनस गामा, और लिमिट we one से लेके we to, तो माइनस के यहाँ पे गामा माइनस वन, अब लिमिट पुट करता हूँ, अपर लिमिट आएगा बोलिए we to की power one minus gamma, clear, और माइनस we one की power one minus gamma, okay, V two की पावर वन माइनस गामा और we one की power one minus gamma, clear है ना, ओके, we to की पावर वन माइनस गामा और we one की पावर वन माइनस गामा। अब ये देखिए आप क्या करिए, यहाँ पे के को रखिए, गामा माइनस वन को रखिए और माइनस साइन को अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये हो जाएगा प्लस में और ये हो जाएगा माइनस में, मतलब we one वाला टर्म आगे आ जाएगा one minus gamma and V two वाला टर्म पीछे चला जाएगा। कहिए यस कि नो, क्लियर है ना। सो अब आप क्या करेंगे, अब इसके बाद आपको ऐसे करना है, देखिए आप जानते हैं कि x की power minus one equals to one upon x होता है कि नहीं होता है, तो वन माइनस गामा जो है, one minus gamma, what is one minus gamma, one minus gamma is equal to negative of gamma minus one, yes और no, negative of gamma minus one, one minus gamma is equal to negative of gamma minus one, तो k upon gamma minus one और ये बनेगा बेटा v1 की power negative gamma minus one और माइनस we to की power negative gamma minus one. बोलिए एग्री है कि नहीं है? क्लियर ना? ठीक है, डेरिवेशन कुछ बड़ा हो रहा बट करना ही पड़ेगा। गामा माइनस वन, बेटा इसको अब नीचे ले आओ because negative power में है। So you can write one upon V one की power gamma minus one minus one upon V two की पावर गामा माइनस वन। यहाँ तक क्लियर है ना?
Yes sir.
चलिए देखिए, इसको आप लोग करेंगे तब बनेगा अच्छे से, मैं तो अभी कर रहा हूँ। अब बच्चा यहाँ से के को आप अंदर कर दीजिए, के को क्या कर दीजिए अंदर, तो यहाँ से के को अंदर कर देंगे तो one upon gamma minus one K upon V one की power gamma minus one minus one upon V two की power gamma minus one. Clear है?
सर के होगा मल्टीप्लाई।
हाँ, के भी हो गया मल्टीप्लाई, ठीक है ना? ओके, क्लियर है ये? ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से एक और चीज़ होने वाली है, इसको थोड़ा सिंपल हम कर सकते थे, के को मल्टीप्लाई ना करके मैं आपके लिए इसको थोड़ा सा सिंपल कर देता हूँ, ये वाला टर्म मत ले जाइए। के को मैंने मल्टीप्लाई किया था, हम्म, कर दीजिए multiply. So one upon gamma minus one, ये के अपॉन we one की power gamma minus one minus K upon V two की power gamma minus one. Actually वो जो प्रोसेस लगनी है वो अगले टर्म में लगनी है। अब देखो क्या होने वाला है, मैं के को रिप्लेस करने वाला हूँ, कि इसको के को रिप्लेस करने वाला हूँ। याद कीजिए मैंने आपको शुरुआत में एडियाबैटिक फंक्शन पढ़ाया था। एडियाबैटिक फंक्शन था पी वी की power gamma equal to constant. तो अब यहाँ पे इसकी जरूरत आ चुकी है कि हमारे पास जो प्रोसेस है वो है पी वी की power gamma equals to constant. अभी मत लिखना, थोड़ा सा देख लो पहले। पी वी की power gamma equals to constant, I can say P one V one की power gamma equals to P two V two की पावर गामा इक्वल टू कितना?
कांस्टेंट।
कांस्टेंट। मतलब जहाँ पे के है मैं वहाँ पे पी वन we one की पावर गामा रख दूँ, और इस के पे की जगह मैं क्या रख दूँ, पी टू we to की power gamma. Yes और no? So one upon gamma minus one, बेटा लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे देखिए, पी वन we one की पावर गामा। ओके, आराम से। और, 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 और क्या होने वाला है देखो, देखो यहाँ पे, यहाँ पे होने वाला है we one की पावर गामा माइनस वन। देखो कैसे लिखूँगा, we one की power gamma minus one equals to, बोलो we one की power gamma into V one की पावर माइनस वन। मैथ्स का रूल लग गया, बेस सेम होंगे तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। यस और नो?
Yes sir.
तो we one की पावर गामा, we one की power gamma into V one की power minus one minus, similarly यहाँ पे क्या आएगा बोलो, पी टू we to की power gamma and again V two की पावर गामा और we to की power minus one. Clear? Gamma से ये वाला क्या हो गया, कैंसिल, और माइनस पावर तो ऊपर जाके मौज करेगी, क्या हो जाएगा, प्लस we one. बोले ऐसा नो, because भाई एक्स की पावर माइनस वन बोले तो वन अपॉन एक्स होता है ना, तो वन अपॉन we one होगा तो we one पलटी मार के ऊपर आ जाएगा। So one upon gamma minus one, ये हो गया पी वन we one, कहिए ठीक है, और minus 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 ये इससे ये क्या हो गया कैंसिल, और ये हो गया P to we to.
Minus one plus one V two
ये आ चुका है आपका वर्क डन, है ना, P one V one minus P two V two. So this is work done. Work done is equals to one upon gamma minus one, इधर ब्रैकेट में P one V one minus P two V two. एक वर्क डन तो ये बन चुका है। अब इसको थोड़ा और एलेबोरेट करते हैं क्योंकि कई बार क्वेश्चन जो है आर के टर्म में, रिडबर्ग कांस्टेंट के टर्म में आ जाता है, टेम्परेचर के टर्म में। So guys you know P V equal to one mole के लिए आर टी, बोलो जी हाँ, P V equal to R T. तो फर्स्ट सिस्टम के लिए P one V one equal to क्या होगा, आर, और टेम्परेचर कितना होगा टी वन, क्योंकि हीट चेंज नहीं हो सकती, बाकी तो मजे करेंगे, बोलो। तो हीट नहीं चेंज होगी तो प्रेशर चेंज होगा, वॉल्यूम चेंज होगा और टेम्परेचर चेंज होगा। ये फर्स्ट सिस्टम है। और जिस समय वॉल्यूम बढ़ गया तो प्रेशर हो गया पी टू, वॉल्यूम हो गया we to, और आर तो आर रहेगा, इंटू कितना हो गया बच्चों टी टू। तो यहाँ पे पी वन we one की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, आर टी वन लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता? ये देखो पी वन we one की प्लेस पे क्या लिख सकता हूँ, आर टी वन, और पी टू we to के प्लेस पे आर, तो क्यों ना रख दिया जाए। So work done is equals to one upon gamma minus one, guys P one V one equals to R T one minus R T two. बच्चों आर कॉमन ले लो यहाँ से, आर को बाहर रख लो, आंसर आ चुका है आपके पास R upon gamma minus one bracket में T one minus T two. ये है आपका work done, R upon gamma minus one inside the bracket T one minus T two. Let's check, R upon gamma minus one inside the bracket T one minus T two. Yes, R upon gamma minus one और ब्रैकेट के अंदर T one minus T two. ये है work done in adiabatic process. Any problem? ये है work done in adiabatic process. ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है एंड पक्के इन दोनों में से कोई ना कोई एक आपके एग्जाम में आने वाला है, तो आप इसको बड़े अच्छे से करके रखेंगे। क्लियर है बच्चों? ओके, चलिए अगला डेरिवेशन लिख लिया आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, relation between CP and CV. Relation between CP and CV. CP and CV का जो रिलेशन कहलाता है उसको हम बोलते हैं मेयर्स फार्मूला। क्या बोलते हैं? मेयर्स फार्मूला, जिसको बोलते हैं CP minus CV equal to R. यही रिलेशन हम लाने वाले हैं आज, CP minus CV equal to R. अब सवाल यह है कि भाई सीपी क्या होती है? तो सीपी होती है कांस्टेंट प्रेशर पर स्पेसिफिक हीट, कांस्टेंट प्रेशर पर स्पेसिफिक हीट, और सीवी क्या होती है? कांस्टेंट वॉल्यूम पर स्पेसिफिक हीट। तो जिसमें आपको पता है कि कांस्टेंट प्रेशर पर जो हीट होती है वो बड़ी हुआ करती है, है ना, कांस्टेंट वॉल्यूम से। कांस्टेंट प्रेशर पर जो स्पेसिफिक हीट होती है वो कांस्टेंट वॉल्यूम से क्या होती है? बड़ी हुआ करती है, ठीक है ना। कांस्टेंट प्रेशर पर स्पेसिफिक हीट कांस्टेंट वॉल्यूम से बड़ी होती है। ये अब हमको प्रूफ करके लेके आना है, तो कैसे प्रूफ करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। Relation between CP and CV.
Yes, relation between CP and CV. Let 1 mole of the ideal gas be given amount of heat delta Q at a constant volume. तो बच्चों यहाँ पे सबसे पहले हम CV को निकालेंगे। क्या निकालेंगे हम? CV को, क्योंकि छोटी है CV और बड़ी है CP, तो पहले हम छोटे वाले को निकालेंगे। Let 1 mole of an ideal gas be given an amount of heat delta Q at constant volume so that its temperature increases by delta T. देखिए भाई, आप तो देखिए मैं कह रहा था कि आपके पास में एक, एक गैस है, कन्फाइंड चैम्बर है, मतलब वॉल्यूम कांस्टेंट है। वॉल्यूम क्या है? कांस्टेंट है, गैस है, और आपने यहाँ पर इसको हीट देना स्टार्ट कर दिया है, आपने यहाँ पर हीट देना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है ना। तो और गैस है 1 मोल, कितनी गैस है?
One mole.
1 मोल। तो स्टार्ट करते हैं। तो आप जानते हैं डेल्टा क्यू मैंने आपको पढ़ाया था पिछले चैप्टर में, is equal to N C V delta T, याद है भाई? एन मतलब नंबर ऑफ मोल, तो एक मोल के लिए है तो 1 इंटू कॉन्स्टेंट वॉल्यूम और change in temperature delta T. तो भैया delta Q is equals to C V delta T. एक बात क्लियर हो गया। आपको पता है कि जो वर्क डन होता है that is equals to P delta V, P delta and delta V equals to कितना है? जीरो है। डेल्टा वी कितना है? तो work done is equal to pressure into zero, pressure into, तो work done is equals to कितना हो गया यहाँ पर?
Zero.
जीरो। क्लियर है? कोई वर्क डन यहाँ पे एक्सटर्नल नहीं होगा, कोई भी वर्क डन एक्सटर्नल नहीं होगा।
नहीं होगा।
क्लियर है ना?
Yes sir.
हम्म, क्योंकि चेंज इन वॉल्यूम जीरो है। अब भैया वॉल्यूम ही नहीं बदलेगा तो वर्क डन का का होगा। क्लियर है? तो आइए फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS की एंट्री होगी यहाँ पे। तो delta Q is equal to delta U plus delta W. तो डेल्टा क्यू की वैल्यू आपने ऊपर निकाली है सी वी डेल्टा टी, निकाली कि नहीं निकाली? C V delta T, delta U की जगह डेल्टा यू और डेल्टा डब्ल्यू कितना है? जीरो। तो लियो भाई डेल्टा यू जो मैंने आपको 2 दिन पहले रटने को कहा था कि डेल्टा यू की वैल्यू याद रख लीजिए हमेशा, डेल्टा यू की वैल्यू होती है mu C V D T, mu C V D T जो वैल्यू हुआ करती है mu C V delta T, okay, या इसी को मैंने कहा था this is equals to N C V delta T, इसको याद रख लीजिए, वो ये है। क्लियर हो गया?
Yes sir.
So delta U is equal to 1 mole के लिए कितनी होगी? C V delta T. Clear हो गया? मतलब जब आप इंटरनल एनर्जी प्योरली कैलकुलेट करने जाएँगे तो वहाँ पर वॉल्यूम को कांस्टेंट रखना पड़ेगा, मतलब इंटरनल एनर्जी के लिए आपको वॉल्यूम को कांस्टेंट रखना पड़ेगा।
पड़ेगा।
ऐसा समझिए, मैंने कहा कि चलो चेक करते हैं कि आरुष आरुष नहीं कोई और ले लो भाई, कि आरुष कितना गर्म हो सकता है, समझ गए ना, आरुष कितना गर्म हो सकता है। तो मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा अच्छा एक काम करो, इसके दोनों हाथ पीछे बांध दो, दोनों हाथ पीछे बांध दो, जिससे ये फैले ना, सामने वाले को सोटे ना, वर्क डन ना करे, हाँ है ना। और मैंने कहा दो यहाँ से इसको गाली, बेहतरीन एकदम धड़ाधड़ धड़ाधड़ धड़ाधड़, हाँ है ना।
Yes sir.
अब इसको गाली देने से क्या होता जाएगा, गर्म होता जाएगा, बोलो हाँ है ना। तो इंटरनल एनर्जी अपने मैक्सिमम लेवल पे पहुंच जाएगी, बोलो ऐसा नो। बट याद रहे उसके लिए वर्क डन कितना करना पड़ेगा, जीरो, समझ गए ना। बीपी हाई हो जाएगा एकदम से, सुन सुन के चेहरा लाल पड़ जाएगा कि बस हाथ खुल जाए तो पूरा वर्क डन कर मारूं। मगर मेरे को निकालनी थी चेंज इन इंटरनल एनर्जी, तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी कितनी होती है, सी वी डी टी। अब तो नहीं भूलोगे ना, बोलो भैया, अब तो नहीं भूलोगे ना, इतना एग्जाम्पल बढ़िया दे दिया मेरी बहन ने, है ना।
नहीं सर।
अब देखिए ये हो गया कांस्टेंट वॉल्यूम की बात खत्म, कांस्टेंट वॉल्यूम की बात खत्म।
खत्म।
अब आता है भैया कांस्टेंट प्रेशर, अब आ गया है कांस्टेंट प्रेशर।
Pressure.
अब जो भी हम कांस्टेंट प्रेशर की बात करते हैं, अब सेम सिचुएशन है, एक मोल गैस भरी हुई है चैम्बर के अंदर, आप इसको हीट दे रहे हो, ठीक है ना, आप इसकी, इसके कोई प्रोसेस हो रही है इसके अंदर, गैस के अंदर, ठीक है ना, बट जो भी हो रहा है वो एट कांस्टेंट प्रेशर पे हो रहा है।
Yes sir. Yes sir.
किस पे हो रहा है, कांस्टेंट प्रेशर पे।
Constant pressure.
वन मोल गैस है, तो अगेन मैं फिर से लिखूंगा डेल्टा क्यू जो हीट दी गई है that is equal to mu C P delta T, mu C P delta T.
T.
So mu की वैल्यू वन है, तो delta Q is equals to one into C P, this is equal to C P delta T.
T.
Okay, एक बात हो गई। अब हम देख रहे हैं कि नाउ निकालता हूं मैं work done. Work done is equal to होता है प्रेशर इनटू डेल्टा वी, बोलो जी हाँ है ना। तो प्रेशर तो कांस्टेंट है क्योंकि आपने कह दिया पी कांस्टेंट है, सपोज कांस्टेंट प्रेशर पी है और delta V, delta V pressure P है और अपने पास में डेल्टा वी अपने पास में वॉल्यूम चेंज है, तो del, del W equal to P delta V.
Yes sir.
अब THERMODYNAMICS का लॉ ले आइए, THERMODYNAMICS का लॉ ले आते हैं, तो delta Q is equals to delta U plus delta W. Clear ji, clear है बिल्कुल। डेल्टा क्यू कितना है बोलिए, सी पी डेल्टा टी है कि नहीं है इस केस का, C P delta T, clear. Delta U आपने कितना निकाला था लास्ट केस में, C V delta T, yes और no, plus delta W is equal to P into delta V, yes और नो। ये अपने पास आ चुका है पी डेल्टा वी, क्लियर। तो यहां से पी डेल्टा वी को साइड ले जाइए, तो C P delta T minus C V delta T equal to P delta V, बोलिए हाँ या ना, क्लियर है ना, पी डेल्टा वी।
हाँ। हाँ।
यहां से आप डेल्टा टी कॉमन ले लीजिए, इधर क्या बचेगा ब्रैकेट में, C P minus C V equal to P delta V, clear या सुन। अब इस वाले खोपचे में आ जाइए, इस वाले कॉर्नर में।
Yes sir.
आप जानते हैं एक मोल गैस के लिए P V equal to R T, बोलो हाँ जी, P V equal to R T.
Yes sir. R
अब वेरिएशन लगाओ, वेरिएशन मतलब डेल्टा लगाओ, क्या लगाओ, Delta P V equal to delta R T.
delta.
देखो एक नई चीज सीखने को, delta P V equal to delta R T. अब डेल्टा अप्लाई होगा किस पे, पी पे। तो भैया प्रेशर तो कांस्टेंट है, यस और नो, क्योंकि बात चल रही है किसकी, कांस्टेंट प्रेशर की, तो पी बाहर आ गया, बोलो हाँ या ना, तो वॉल्यूम झेलेगा डेल्टा का, तो पी डेल्टा we, yes और नो। अब यहाँ पे कौन कांस्टेंट है, आर, रिडबर्ग कांस्टेंट, एक मैथमेटिकल नंबर है, बाहर ले लो तो आर, टेम्परेचर का चेंज होगा, बोलो यस और नो, मतलब P delta V equal to कितना हो गया, आर डेल्टा टी। तो यहाँ पे पी डेल्टा वी की जगह रख दीजिए डेल्टा टी, यहाँ पे C P minus C V equal to R delta T, delta T से डेल्टा टी क्या हो गया, और आ चुका है आपका relation C P minus C V equal to R. आ गई बात समझ में, है ना। तो C P minus C V equal to R, यही आपका मेयर्स इक्वेशन है, इसी को हम बोलते हैं मेयर्स फॉर्मूला, ठीक है ना। ऐसे कैसे नाम होते थे, मेयर का मतलब घोड़ी होता है, वैसे उन्होंने लिख दिया मेयर्स इक्वेशन, है ना। अच्छे नाम लिखने थे इनको भी, रामलाल टाइप का लिख देते कुछ, रामलाल इक्वेशन अच्छा पढ़ने में लगता, ठीक है। तो ये हो गया अपना मेयर्स इक्वेशन। हाँ, जैसे ओम्स लॉ है ना, ये देखिए ओम जब तक सूरज चाँद रहेगा ओम तेरा नाम रहेगा। देखो C P minus C V equal to R, clear है। तो तीन महत्वपूर्ण डेरिवेशन है और तीनों में से एक डेरिवेशन पक्के पक्के में से आता है। ये मुझे लग रहा है कि ये वाला एग्जाम में सबसे ज़्यादा आता है, रिपीट सबसे ज़्यादा यही वाला हुआ है, तो आप इसको अच्छे से करिए, ठीक है ना। Okay, thank you for today's class.